सो फ्रेंड्स बहुत जन के मन में सवाल है आई नो कि बहुत जन को बहुत टेंशन हो रहा है कि उन लोग का रैंक इतना कम मंथ्स की बहुत नीचे आ रहा है, बहुत जन के नीचे आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? बहुत जन को सवाल है कि मतलब कि सीट है मतलब मान लीजिए सीट है आपका 100, 200, 300 समथिंग सीट है और रैंक बहुत जन का आ रहा है 2000, 2500, इवन हज़ार तो उन लोग को भी टेंशन है जिसका 600, 700 रैंक आ रहा है उन लोग को भी टेंशन है कि होगा कि नहीं। I know कि टेंशन हो रहा है, क्यों हो रहा है इसका भी रीज़न मैं दूंगा कि क्यों इतना आपका नाम पीछे आ रहा है। तो चलिए बताता हूँ कि क्यों हो रहा है ऐसा, ठीक है। तो डोंट वरी, ऐसा कुछ नहीं है, एक कारण की वजह से है कि सब कॉलेज का, जो कॉलेज का सत्तर अस्सी भी कट ऑफ नहीं होता है उस कॉलेजेस का भी आपका कट ऑफ अगर देखे, मीन्स कट ऑफ नहीं, जो भी मतलब फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो भी निकल रहा है या फिर रैंकिंग देखें, पहला हज़ार में सब हाई हाई स्कोर वाले हैं। तो बहुत जन को डर लग रहा है कि किसी का किसी कॉलेज में होगा या नहीं होगा, या फिर किसी का एक साल बर्बाद हो जाएगा, ऐसा कुछ बहुत जन बोल रहे हैं। तो बट वैसा नहीं है। तो चलिए देखते हैं क्या है। तो रैंक रैंक बैड इसलिए है क्योंकि एक ही रीज़न है न, क्योंकि रीज़न कुछ नहीं है, बस एक कॉमन चीज़ है। क्या है बता रहा हूँ। एक फॉर एग्जांपल एक बच्चा ला, लाया है 94, 91 लाया है, ठीक है, 91% उसका बेस्ट ऑफ फोर में, ठीक है। और उसका सपोज करो मैथ्स भी था, मैथ्स भी था, तो वो क्या करेगा ना, वो जेवियर में भरेगा, गोइंका में भरेगा, और बहुत जन बोले होंगे उसको कि गोइंका का कट ऑफ और हाई होता है, तो जयपुरिया में भरेगा, हरम्बा में भरेगा, उमेश चंद में भरेगा, तो उमेश चंद भरेगा तो सिटी कॉलेज भरा, सुरेंद्रनाथ भरा, विवेकानंद भरा, श्यामा प्रसाद, एजेसी समथिंग, हर एक चीज़ वो भर देगा। क्योंकि इस बार फीस नहीं लग रहा। और मैं खुद आसपास के लोगों से या फिर बहुत जन ही बोले हैं कि कम से कम 10-12 कॉलेज में भर दिए हैं, ठीक है। इससे क्या पता चल रहा है कि आदमी उस बच्चे उस बच्चे को तो एडमिशन एक ही कॉलेज मिलेगा, लेकिन वो 10-12 कॉलेज का एक सीट खा चुका है। खा मतलब क्या, एक रैंक खा चुके हैं ना। यही बात है कि एक रैंक, तो यही चीज़ देखने मिल रहा है हर एक कॉलेज में, मतलब सुरेंद्रनाथ, श्यामा प्रसाद, ये सारे कॉलेज में देखने को मिल रहा है कि टॉप में मतलब सारा 90 90% वाले बच्चे हैं, तो क्योंकि वो सब कॉलेज में नहीं भरते हैं, बट है तो जो कॉलेज में कम परसेंटेज वाले बच्चे होते हैं उसमें भी है। तो यही चीज़ है कि एक बच्चा मतलब इस बार क्या पता फीस नहीं लग रहा, इसकी वजह से इतना जन इतना भर रहे। जो लोग भवानीपुर में नहीं जाएंगे फिर भी भवानीपुर में भरे हैं, जो लोग कोई एक लड़की श्री शिक्षा यतन में नहीं जाएंगे फिर भी भरे हैं। क्यों ऐसे भर दिए कि क्या पता कुछ ना हो, फाइनल ऑप्शन वो रहा है। इसलिए सब लोग, क्योंकि इस बार फीस नहीं लग रहा, सब लोग अप, अपने ऑप्शन को बहुत बढ़ा के रखे हैं। इसलिए ऐसा हो रहा है कि हर एक कॉलेज में आप लोग का रैंक पीछे हो रहा है, क्योंकि कोई भी बच्चा एक ही कॉलेज में एडमिशन लेगा, लेकिन दस बारह पंद्रह सीट, दस बारह पंद्रह कॉलेज का वो अपना जगह लेके आए।
लेकिन टेंशन की बात नहीं है, लेगा तो एडमिशन एक ही College में ना, लेगा तो एक ही College में ना, वो एक ही तो बस आपको वेट करना है ताकि वो वो एक बच्चा, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ऐसे हज़ारों बच्चे हैं जो कि एक ही College में एडमिशन लेंगे लेकिन दस बारह College में भरे हैं। इसलिए ऐसा हो ही सकता है कि वो लोग एक ही College में ले, उसके बाद आपका वो सारे बच्चे हट जाए, वो लोग एडमिशन ना ले फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, और जो नीचे बैठे हुए बच्चे हैं जो रियल में है एडमिशन लेना चाहते हैं उन लोग का नाम आ जाएगा। और डेफिनेटली यही होगा, गारंटेड है कि यही होगा। तो आप लोग को टेंशन लेना, जैसा कट ऑफ बोला गया है उसी के हिसाब से ही आएगा, कोई ज़्यादा पीछे नहीं आएगा, क्योंकि सब लोग सब में थोड़े ना एडमिशन लेंगे, एक ही भी लेंगे। तो ये बताना था, आप लोग टेंशन मत लीजिए, डेफिनेटली आप लोग का एडमिशन हो जाएगा। आप जो जो College में भरे हैं आप भी ऑप्शन रखें, मैं हमेशा बोलता था बैकअप के रखने, बैकअप में रखें तो डेफिनेटली फर्स्ट मेरिट लिस्ट से नाम ना आए ठीक है, चलता है, क्योंकि बहुत जन का नहीं भी आ सकता है, क्योंकि नाइन्टी परसेंट वाले बच्चे पहले भरे हैं फॉर्म, ठीक है। तो डोंट वरी, तो और कुछ ऑप्शन होगा तो आप मुझसे डेफिनेटली पूछिएगा, ठीक है। तो thank you so much, I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा।